इस्टूदेंस हमारा टॉपिक है एग्रिगेट्स ओफ नैशनल इंकम मेरी बात याद रखेगा ये एग्रिगेट्स क्या होते हैं इतने क्यों होते हैं क्या लॉजिक है हर लॉजिक हर क्यों का जवाब आपको मिलेगा मिलना भी चाहिए लेकिन मेरी बात याद रखेगा just wait and watch आगे numerical question करते समय भी आपको कुछी जाजीब लग सकती है लेकिन again मेरी बात याद रखेगा सर ने बोला है wait and watch अब इसके numerical questions करने के लिए जो method है उसको मैंने नाम दिया है डबबा method डबबा method हाँ क्योंकि यह देखिए यह डबबे बने हुए हैं boxes बने हुए हैं इसमें आप देखेंगे कुल मिला के चार positions है चार positions इन चारों positions में कुछ changes आ सकते हैं यह हैं वो changes लाने वाले तो positions यह चार position इन में changes लाने वाले यह जैसे first position पे या तो जी ग्रॉस आ सकता है या end net आ सकता है ग्रॉस या net और कुछ नहीं आ सकता ग्रॉस या net अब ग्रॉस में से अगर depreciation less कर दे तो हमें मिल जाएगा ग्रॉस ग्रॉस में से depreciation less कर दे तो net net में depreciation add करने तो ग्रॉस इसका मतलब है first position को बदलने वाला कौन होगा depreciation depreciation के बहुत सारे दूसरे भी नाम है जैसे capital replacement cost capital consumption cost तो घबरा मत चाहिएगा तो depreciation के करन कौन सी position change होगी first gross में से depreciation less कर दे तो net मिलेका net में depreciation add कर ले तो gross मिलेगा कई बार आपको घुमा सकते हैं वह भुलेंगे ध्यान से देखिए annex and gross में depreciation add करने तो क्या मिलेगा gross में depreciationraj कर ने तो कुछ नहीं मिलेगा बूली नहीं सकते हम क्या मिलेगा इसलिए एड करने तो ग्रb Earth को देख heard second position में आ सकता है कि डी डोंतिक यंदें नेशनल है è डमेस्टिक या नेशनल है और कि बंस्टिक कर वह अङसे अफ़े करता है eneffar के उपर नेट टोंति इंटम फॉर्म अब़ाओ नेट फेंस्टेर मैं फेक्टर इंकम वेक्टर मिला के कितना मिला कुल मिला के मतलब अगर हमें दूसरे देशों से मिले $100 income और हमने दूसरे देशों को दिया $80 लिया कितना $100 दिया कितना $80 तो कुल मिला के हमने लिया हाँ तो net factor income from abroad $20 होंगे उसको हम बोलेंगे NFIA तो NFIA के करण कौन सी position change होगी second position domestic में NFIA add कर लें तो national income मिलेगा domestic में NFIA add कर लें तो national मिलेगा कैसे याद करेंगे यह dnn cnn new channel सुना न cnn का बड़ा भाई dnn dnn domestic में NFIA add कर लो तो मिलेगा national तो national में से अगर NFIA less कर दें तो क्या मिलेगा domestic तो dnn domestic में NFIA add कर लीचे तो मिल जाएगा national तो NFIA के करण कौन सी position change होगी second position third होता है product इसमें कोई change नहीं होता क्यों नहीं होता सबका logic है wait and watch in fourth position पर या तो आ सकता है market price या आ सकता है factor cost market price factor cost अगर market price में से less कर ले net indirect taxes तो मिलेगा factor cost market price में से less कर ले indirect taxes तो मिलेगा factor cost factor cost में add कर ले net indirect taxes तो क्या मिलेगा market price market price less indirect taxes will give us factor cost factor cost में add कर ले net indirect taxes तो market price फिल कीजे कोई राजा है महा प्रताफ suppose hypothetically कोई राजा है महा प्रताफ उनके पास एक money थी treasure था वो उनसे छिन गई तो वो क्या बन गए फकीर चंद FC फकीर चंद और किसी फकीर चंद को वो मिल गई money फकीर चंद को मिल गई money add तो क्या बन जाएका वो महा प्रताफ तो महा प्रताफ में से आईटी चंद गया तो फकीर चंद फकीर चंद को आईटी मिल गया तो महा प्रताफ MP में से आईटी चला गया तो फकीर चंद फकीर चंद को आईटी मिल गया तो MP तो IT नहीं है यह NIT है Net Indirect Access अब NFIA जो उपर हमने यूज किया था इसके करण कौन सी position change होती है इसके करण second position change होती है domestic से बनता है national वो क्या होता है factor income from abroad less factor income to abroad दुनिया से हमने लिया क्या factor income दुनिया को हमने दिया क्या factor income net करतेंगे negative है तो negative फिर NIT NIT के करण कौन सा position change होता है NIT के करण fourth position change होता है लेकिन NIT होता क्या है indirect taxes जो government को हम देते है less subsidies जो government से हमें मिलता है तो net basis पे हमने government को कितना दिया taxes तो net indirect taxes national income किसको कहते है ये जो NNPFC था ये NNPFC इसी को ये national income कहा जाता है दो इसमें भी अभी change हो गया है लेकिन for the time being आपको यही याद रखना है तो national income निकालने बोले तो आपको क्या find करना है NNPFC और domestic income निकालने बोले domestic income क्या होता है NDPFC कैसे याद करेंगे तो ये national income है ये domestic income है तो national के जगे domestic पुट करना है national और domestic कौन से position पर आते हैं second position पर तो आपको क्या find करना पड़ेगा ये N तो याद रहेगा ये सब याद रहेगा national के जगे domestic तो you need to calculate NDPFC अब depreciation के depreciation के कई सारे नाम है depreciation को capital consumption भी का जाता है capital replacement cost भी का जाता है replacement cost भी का जाता है इसके अलावा भी बहुत सारे नाम है तो हमें क्या करना रहेगा बचों हमें numerically कुछ values देंगे for example GDPFC दिया है हमें और बोलेंगे GDPMP find करो GDPFC दिया होगा और बोलेंगे GDPMP find करो तो देखे पहला position चेंज नहीं हो रहा है दूसरा position चेंज नहीं हो रहा है तीसरा position चेंज नहीं हो रहा है पोजिशन चेंज हो रहा है फोर्थ तो आपको दिमाग लगाना पड़ाएगा फोर्थ पोजिशन क्यों चेंज होता है NIT के कारण चेंज होता है और फकिर चंद को बनाना है MP तो उसको NIT देतो तो प्लस कर देंगे NIT तो जो फिकर दिया होगा GDP FC उसमें एड कर देंगे NIT तो मिल जाएगा GDP MP फिर से ये first position किस के कारण चेंज होगी first position चेंज होगी depreciation के कारण gross में से depreciation less कर देंगे तो net net में depreciation add कर लें तो gross second position चेंज होता है NFI के कारण DNN CNN का बड़ा भाई DNN Domestic में add कर ले NFI है तो National National में से less कर ले NFI है तो Domestic Third position चेंज नहीं होती Fourth position MP MP में से less कर ले Net Indirect Access तो FC Factor Cost Factor Cost में add कर ले NIT तो Market Price तो fourth position चेंज होती है Because of NIT प्हार्ण होती है तो प्हार्ण प्हाँ प्हार्ण अज्दाव हाव़ दो बादी शो